Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai education. Rai education channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, CTET की सीरीज़ काफ़ी दिनों से आ, बंद थी क्योंकि मैंने लगातार इतनी ढेर सारी वीडियोस आप लोगों को दी थी, तो मैंने सोचा था कि थोड़ी दिन गैप हो जाए और थोड़ा सा समय की व्यस्तता के कारण नहीं दे पा रहा था क्योंकि आ, इसके अलावा भी कई ढेर सारे न्यूज़ अपडेट आपको देने थे। तो अभी पुनः फिर से शुरू कर रहा हूँ और इस बार हम लोग पूरा कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद हिंदी, इंग्लिश और मैथमेटिक्स तीन पोर्शन आपका बढ़ता है। ईवीएस तो हमारा कंप्लीट ही हो गया है और सीडीपी जैसे ही कंप्लीट होता है तो फिर हमारा मेन फोकस हिंदी, इंग्लिश और मैथमेटिक्स पे होगा। ओके, तो ये वीडियो है हमारा CTET में, हमारे CTET 2019 के प्रिपरेशन में बुद्धि यानी Intelligence हम लोग इसके पहले तक का पार्ट पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। तो इसमें इसके अलावा एक और पार्ट आपको मिलेगा जिसमें सारी चीज़ें कंप्लीट आपको मिलेंगी। तो पार्ट वन है ये बुद्धि का और इसमें आखिरी में महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी का मेल आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो वीडियो आपको पूरा देखना है, पूरी प्रैक्टिस करनी है पूरे प्रश्नोत्तरी की, क्योंकि वो एमसीक्यू बेस पे रहेंगे, आपके एग्जाम पैटर्न पे रहेंगे, CTET के जैसा एग्जाम आता है। तो देर न करते वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा हर जगह आप शेयर करिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो मेनली फोकस इस वीडियो हमारा रहेगा बुद्धि, बुद्धि के सिद्धांत जो भी दिए गए हैं मनोवैज्ञानिकों के द्वारा बुद्धि के ऊपर, और बुद्धि की डेफिनेशंस जो भी है, फिर बुद्धि परीक्षण पे इसमें बातचीत करेंगे और बुद्धि लब्धि क्या होती है इस पर बातचीत हम लोग करेंगे। और ये नहीं देखा तो पूरे बुद्धि टॉपिक को आप समझ नहीं पाएंगे, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये वीडियो आपके लिए, तो पूरा लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए आगे चलते हैं। तो प्रमुख प्रमुख परिभाषाएं हैं जिनको अपने आपको नोट्स में बनाने हैं, क्योंकि आपके लिए आपसे बेहतर नोट्स कोई नहीं बना सकता है। यही मेरी टैगलाइन है हमेशा के लिए। तो बुद्धि में परिभाषाएं में इंपॉर्टेंट परिभाषा स्पीयरमैन साहब पहले आते हैं, उन्होंने बोला है कि बुद्धि सांवर्धिक चिंतन है। देखिए इसमें बहुत बहुत ढेर सारी मैं देखे आप लोग देखते होंगे शुरू से कि मनोवैज्ञानिकों के कथन मैं वहीं बताता हूँ जो आपके एग्जाम में पिछले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो स्पीयरमैन साहब ने बोला है कि बुद्धि सांवर्धिक चिंतन है। तो वहीं बकिंघम साहब अगले मनोवैज्ञानिक, उन्होंने बोला कि सीखने की योग्यता बुद्धि है। एक एक लाइन के सिंपल सिंपल टर्म्स आपके देखने को मिलेंगे इसमें। नेक्स्ट टाइम मैकडूगल साहब ने बोला है कि बुद्धि जन्मजात प्रवृत्ति को अतीत के अनुभव के प्रकाश में सुधारने की योग्यता है। इसके बाद है आपका मैकडूगल साहब आते हैं। मैकडूगल साहब ने बोला है कि बुद्धि जन्मजात प्रवृत्ति को अतीत के अनुभव के प्रकाश में सुधारने की योग्यता है। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में पूछा जा चुका है। ओके, तो नोट करते चलिएगा, इंपॉर्टेंट की स्टार बनाते चलिएगा जो इंपॉर्टेंट रहेंगे टर्म्स। नेक्स्ट है आपके बर्ट महोदय ने, ये इंपॉर्टेंट नहीं है ज़्यादा, लेकिन इन्होंने बोला कि बुद्धि में अच्छी तरह निर्णय करने, समझने तथा तर्क करने की योग्यता है। स्टर्न महोदय ने बोला कि नवीन परिस्थितियों में अपने विचारों को समायोजित करने की योग्यता है क्या बुद्धि, स्टर्न महोदय का कथन है। डियरबार्न साहब ने बोला कि बुद्धि सीखने या अनुभव का लाभ उठाने की योग्यता है। और बवेस्टर साहब ने बोला बुद्धि ज्ञान ग्रहण करने व उसको प्रयोग में लाने की योग्यता है।
तो इन सारे आपके टर्म्स में इंपॉर्टेंट जो हैं, आपका स्पीयरमैन साहब का ये जो कथन है बहुत इंपॉर्टेंट है, बुद्धि सांवर्धिक चिंतन है, ठीक है। और बकिंघम साहब का कथन इंपॉर्टेंट है, सीखने की योग्यता बुद्धि है। और मैकडूगल साहब का कथन इंपॉर्टेंट है कि बुद्धि जन्मजात प्रवृत्तियों को अतीत के अनुभव के प्रकाश में सुधारने की योग्यता है। और यहाँ पे स्टर्न साहब का ये कथन, तो ये चार कथन इंपॉर्टेंट है कि नवीन परिस्थितियों में अपने विचारों को समायोजित करने की योग्यता क्या कहलाती है, आपकी बुद्धि कहलाती है। ओके, तो ये चार लोगों के कथन आप इंपॉर्टेंट हैं, आप इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, वीडियो को पॉज करके इसको लिखते चलिएगा, ठीक है। चलते हैं आगे की तरफ। अब बुद्धि के हमने देख लिए कि किस मनोवैज्ञानिक ने क्या कथन कहे हैं। अब इसके बुद्धि के प्रकार के बारे में बातचीत करते हैं। तो इसमें कई बार पूछा गया कि बुद्धि के कई प्रकार किस मनोवैज्ञानिक ने करे हैं। तो यहाँ पे थार्नडाइक साहब प्रमुखता से इस बारे में आते हैं कि थार्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं। तो इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, थार्नडाइक साहब ने ही बुद्धि के प्रकारों की व्याख्या की है। तो थार्नडाइक महोदय का कहना है कि बुद्धि की तीन प्रकार हैं, कौन-कौन से? यहाँ पे देखिए मैंने एक तरफ लिखा है बुद्धि के प्रकार, दूसरी तरफ उसकी विशेषताएं लिखी हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपके लिए। तो पहले आती है मूर्त बुद्धि या उसी को यांत्रिक बुद्धि भी बोलते हैं, और इसकी विशेषताएं क्या होती हैं, इस ये इस बुद्धि के प्रकार के, मतलब इस बुद्धि के अंतर्गत कौन-कौन से व्यक्तित्व आते हैं, इंजीनियर आते हैं, कारीगर आते हैं, ऑपरेटर आते हैं, ठीक है, जो टेक्निकल काम करते हों तो वो मूर्त बुद्धि या यांत्रिक बुद्धि, यांत्रिक यानी यंत्र से संबंधित बुद्धि जो है तो उसमें इंजीनियर आएंगे, कारीगर आएंगे, ऑपरेटर आएंगे। आगे चलते हैं मूर्त अमूर्त बुद्धि। मूर्त हमने देख लिया, अब अमूर्त की तरफ चलते हैं। तो अमूर्त बुद्धि या सैद्धांतिक यानी सिद्धांत के बेसिस पे, प्रिंसिपल्स की बेसिस पे जो कार्य करती है बुद्धि है वो आपकी सैद्धांतिक बुद्धि कहलाती है, जिसमें जैसे कल्पना हो गया, चिंतन हो गया। तो ये कल्पना और चिंतन का कार्य कौन कौन करता है? लेखक करते हैं, कवि करते हैं, दार्शनिक करते हैं, वैज्ञानिक करते हैं। ये सब खोजी प्रवृत्ति वाले होते हैं, सिद्धांत पे, प्रिंसिपल्स पे जिनके बुद्धि काम करती है। तो ये दूसरी रही अमूर्त बुद्धि या सैद्धांतिक बुद्धि। और तीसरी बुद्धि है आपकी सामाजिक बुद्धि या व्यवहारिक बुद्धि, यानी व्यवहार के कारण या समाज में जो बुद्धि प्रयोग होती है। तो इसमें कौन कौन आते हैं? समाज सुधारक आ सकते हैं, नेता आ सकते हैं, आईएएस यानी कि जो आपके ऑफिसर्स होते हैं सर्विस करने वाले वो आ सकते हैं, व्यापारी वर्ग आ सकते हैं, शिक्षक सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पे सामाजिक बुद्धि या व्यवहारिक बुद्धि में आपके शिक्षक की यहाँ पे प्रमुखता होती है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट है और दिया किसने है? थार्नडाइक महोदय ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं, मूर्त बुद्धि या यांत्रिक बुद्धि, अमूर्त बुद्धि या सैद्धांतिक बुद्धि और सामाजिक बुद्धि या व्यवहारिक बुद्धि। तो ये देखिए इतने शॉर्ट में ये मेरे नोट्स हैं आप लोगों के लिए। आपको पूरे चैप्टर्स पढ़ने की ज़रूरत नहीं है इन्हीं शॉर्ट नोट्स के बेसिस पे, क्योंकि ये कई सालों के एक्सपीरियंस के बाद ये नोट्स तैयार किए गए हैं जो एग्जाम में आपके आते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन, तो उसी को डायरेक्ट आपको पढ़ने की ज़रूरत है। और स्मार्ट स्टडी करिए, हार्ड स्टडी सब करते हैं लेकिन स्मार्ट स्टडी और टेक्निकल स्टडी करेंगे, स्ट्रैटेजिकली स्टडी करेंगे हमारे साथ मिलकर, तो आपको 110 प्लस हमारा टारगेट है CTET को लेकर, और 110 अचीव करने से कोई भी नहीं रोक सकता आपको इस बार CTET 2019 में। तो बोथ आप वन टू फिफ्थ और सिक्स टू एट के लिए यहाँ पे प्रिपेयर कर रहे हैं, तो लगे रहिए हमारे साथ। चलिए आगे चलते हैं। तो देख रहे हैं शॉर्ट तरीके से हम लोग आ गए हैं बुद्धि परीक्षण पर, और मैं बहुत टाइम नहीं लगाना चाहता कि इन सब चीज़ों पे, क्योंकि प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन सारे चैप्टर्स को हम लोग जल्दी कंप्लीट करेंगे, इसके बाद इतने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे कि आने वाले एग्जाम में किसी प्रकार के क्वेश्चन आए आप सबको डील कर लें। तो बुद्धि परीक्षण दो प्रकार के होते हैं। हम लोग बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत बात करेंगे, दो प्रकार के बुद्धि परीक्षण होते हैं, क्या क्या, व्यक्ति, व्यक्तिक और सामूहिक, यानी कि पार्टिकुलर आपका इंडिविजुअल के लिए और ग्रुप के लिए, ठीक है। तो इंडिविजुअल आपका परीक्षण होता है और ग्रुप परीक्षण होता है। अब एक एक के बारे में अच्छे से थोड़ा सा बातचीत करते हैं हम लोग। जैसे इंडिविजुअल की बात करूँ मैं तो व्यक्तिक बुद्धि के अंतर्गत दो प्रकार की होती है, ऐसे ही भाषात्मक और क्रियात्मक। यहाँ पे आप इसको साक्षर भी बोल सकते हैं, साक्षर बुद्धि परीक्षण और निरक्षर बुद्धि परीक्षण, ऐसे भी आप बातचीत इसमें कर सकते हैं। तो व्यक्तिक के अंतर्गत जो साक्षर या भाषात्मक बुद्धि परीक्षण में आता है, इसको आप अमूर्त भी बोलते हैं और इसको मूर्त बुद्धि बोलते हैं। तो इसके अंतर्गत आता है आपका बीने साइमन परीक्षण। इंपॉर्टेंट है, नोट करते चलिएगा क्योंकि आपसे बेहतर आपके लिए नोट्स कोई नहीं बना सकता मित्रों। तो इसके अंतर्गत अमूर्त बुद्धि के अंतर्गत आप बीने साइमन परीक्षण आती है, और इम्पॉर्टेंट ये है कि ये तीन से पंद्रह वर्ष के बालकों के लिए लागू होती है बीने साइमन परीक्षण, तो इसको नोट करते चलिएगा। अब इसी में आती है आपकी इंडिविजुअल में ही, यानी व्यक्तिक में ही आपकी क्रियात्मक, जिसको निरीक्षण बुद्धि परीक्षण बोलते हैं या मूर्त बुद्धि परीक्षण बोलते हैं। इसमें आपका भूल भुलैया परीक्षण आता है। अब पूछा जाए भूल भुलैया परीक्षण दिया किसने, ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये दिया है पोर्टियस ने, बोला जाता है पोर्टियस का भूल भुलैया परीक्षण। तो ये पोर्टियस महोदय के द्वारा ये परीक्षण किया गया था और इसका नाम दिया गया है भूल भुलैया परीक्षण। किसने दिया है? पोर्टियस महोदय ने। और किसके अंतर्गत ये आता है कि किसके अंतर्गत आता है, तो व्यक्तिक बुद्धि परीक्षण के अंतर्गत आता है। जैसे आपके एक एग्जाम्पल लूँ कि भूल भुलैया परीक्षण किसके अंतर्गत आता है, पहला ऑप्शन व्यक्तिक बुद्धि परीक्षण, दूसरा व्यक्तिक आपका मूर्त बुद्धि परीक्षण, व्यक्तिक अमूर्त बुद्धि परीक्षण, या आपका ग्रुप, ग्रुप यानी कि आपका जो पूरा ग्रुप व्यक्तिक परीक्षण। तीन चारों ऑप्शंस में पहला ऑप्शन बिल्कुल सही होगा कि आपका व्यक्तिक मूर्त बुद्धि परीक्षण या भाषात्मक मूर्त बुद्धि। तो कैसे भी प्रश्न आए आप खुद इसको अगर अपने नोट्स में नोट किए हुए हैं आप, तो आप एकदम अच्छे से इसको बिना किसी कन्फ्यूजन के कर सकते हैं। बातें आते हैं, इसमें दो पार्ट है, तो हमने यहाँ पे व्यक्तिक देख लिया, आप सामूहिक के बारे में बातचीत करते हैं, ठीक है। तो सामूहिक में ही दो प्रकार हैं, इस वजह से आपको कोई भी परेशानी, देखिए इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लूँ ताकि आपको समझाने में आसानी रहे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे बुद्धि परीक्षण व्यक्तिक और इधर सामूहिक, दो हैं। दोनों के पार्ट आप बस आप व्यक्तिक और सामूहिक याद करेंगे, बाकी एक का याद करेंगे, दोनों चीज़ें याद हो जाएंगी। जैसे यहाँ भाषात्मक है, क्रियात्मक, यहाँ पे भी भाषात्मक क्रियात्मक, साक्षर निरक्षर, साक्षर निरक्षर। अमूर्त बुद्धि परीक्षण तो ये आपकी लैंग्वेज बेसिस पे है सामूहिक बुद्धि परीक्षण। और ये जब आपका द्वितीय विश्व युद्ध हो रहा था तो वहाँ पे ये यूज़ किया गया। क्यों? देखिए हम लोग पढ़ते हैं इंडिविजुअल और साक्षर। अच्छा, एक कॉमन एग्जांपल आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि इंडिविजुअल के ऊपर आप जब बुद्धि परीक्षण करेंगे तो पार्टिकुलर एक शिक्षक उसके लिए या एक परीक्षण करता है उसके लिए नियुक्त होगा, उतना टाइम एक के लिए निकालेगा। और सामूहिक में उतने टाइम में कई लोगों को हम कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं किसी को एक ट्यूशन दूँ, ठीक है, किसी एक बालक को ट्यूशन दूँ, एक घंटे पढ़ाऊँ, और वहीं एक घंटे मैं कोचिंग क्लास में दूँ, तीन सौ चार सौ बच्चों को पढ़ाऊँ, तो यहाँ पे वही अंतर है सामूहिक और आपके व्यक्तिक में, ठीक है। और इसमें भाषात्मक को साक्षर बोलते हैं और क्रियात्मक निरक्षर होता है। ये यूज़ कब हुआ था? ये द्वितीय विश्व युद्ध के समय किया गया था, लोगों को इसके लिए मोटिवेट करने के लिए तैयार किया गया था। तो ये भी अब यहाँ से भी याद कर सकते हैं, जब विश्व युद्ध है मतलब इसमें कौन युद्ध करने जाएगा, सोल्जर्स जाएंगे, आर्मी जाएगी, तो ये बिल्कुल वही नाम है इसका। इसका नाम है आर्मी अल्फा परीक्षण और आर्मी बीटा परीक्षण। आर्मी अल्फा परीक्षण, आर्मी बीटा परीक्षण, याद रखिएगा इसको, ओके। तो आर्मी जो अल्फा परीक्षण था वो अंग्रेजी जानने वालों के लिए था, यानी जो साक्षर थे, इस वजह से यहाँ भी इसका नाम साक्षर है। अब आपको पता चल गया होगा, जिनको जानकारी थी अंग्रेजी की उनके लिए आर्मी अल्फा परीक्षण, और जिनको जानकारी नहीं थी उनके लिए आर्मी बीटा परीक्षण, ठीक है। तो ए से अल्फा और ए बी सी डी किसमें हम लोग पढ़ते हैं, साक्षर जो लोग होते हैं, ऐसे भी आप याद कर सकते हैं। तो I hope कि ये परीक्षण वाला आपको समझ में आ गया होगा, बुद्धि परीक्षण। और यही दो इम्पॉर्टेंट हैं, आप अपने से डिवाइड करके नोट में बिल्कुल जगह दीजिएगा, बहुत अच्छे से नोट बनाइएगा आपने, और आपको लास्ट टाइम में बहुत देखिएगा, बहुत ज़्यादा यूज़फुल होंगे। चलिए आगे चलते हैं। और इसी में पूछता है कि दिया किसने। हाँ, ये एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है आपके लिए, इसमें नोट कर लीजिएगा कि ये आर्मी अल्फा परीक्षण और आर्मी बीटा परीक्षण किस परीक्षणकर्ता ने दिया है। तो ये ऑटिस, ऑटिस ने आर्मी अल्फा और आर्मी बीटा परीक्षण दिया है। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा गया है आपको कि ऑटिस ने किस बुद्धि परीक्षण को दिया है। तो आर्मी अल्फा परीक्षण, आर्मी बीटा परीक्षण, और सामूहिक रूप से बोलेंगे तो सामूहिक आपकी बुद्धि परीक्षण। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट टाइम है हमारा बुद्धि लब्धि। इतने शॉर्टकट तरीके में आपको मैं समझाऊंगा कि आपको जो जो इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए वहीं आपको यहाँ पे मिलेंगे। छोटे से वीडियो में, पंद्रह से बीस मिनट वीडियो में आपके कई टॉपिक्स जो अलग-अलग आपको चैनल्स पे अलग-अलग जगह आपको बुक्स में, नोट्स में कई ढेर सारे पेजेस पढ़ने पड़ते हैं, आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ने पड़ेंगे, ताकि आप लास्ट टाइम में भी अगर वीडियोस देखना चाहें तो आपके लिए यूज़फुल हों।
बुद्धि लब्धि तो इंपॉर्टेंट इसमें जो जो चीज़ है, इसके प्रतिपादक कौन है? टर्मन। लिख लीजिए इसके जो बुद्धि लब्धि के, जिसको इंग्लिश में IQ बोलते हैं, Intelligence कोशेंट, कभी-कभी इसका फुल फॉर्म भी पूछ देता है एग्जाम में कि बुद्धि लब्धि यानी IQ, IQ का फुल फॉर्म क्या होता है? Intelligence quotient. ओके, तो इसके प्रतिपादक कौन है, दिया कौन है इसको? टर्मन साहब ने दिया है। जो ये फॉर्मूला है किसने दिया है? ये टर्मन साहब ने। I Q is equals to M A upon C A into hundred. ये कैसा फॉर्मूला है? एम ए यानी मेंटल एज, सी ए यानी क्रोनोलॉजिकल एज गुणे सौ, सौ में यानी हमेशा प्रतिशत में बुद्धि लब्धि आएगी आपकी। अब आगे बातचीत करते हैं इसमें। एम ए यानी आपकी मानसिक आयु, सी ए यानी अपनी वास्तविक आयु। यानी एक एग्जांपल इसमें लूँ मैं, क्योंकि कई कई बार आपके टेट में भी टी ई टी जो UPTET होता है आपके, उसमें भी पूछा जा चुका है, CTET में भी पूछा जा चुका है कि मान लीजिए एक बालक है जिसकी मानसिक आयु, यानी जैसे वो कक्षा तीन में पढ़ता है और कक्षा चार या पाँच के बच्चों की कक्षाओं की किताबों के प्रश्न हल कर लेता है, तो उसकी मानसिक आयु तो कक्षा चार और पाँच के बराबर हुई ना, लेकिन एग्जैक्टली उसकी आयु छः वर्ष की है, लेकिन उसकी मानसिक आयु कितनी जा रही है? आठ वर्ष की। तो आठ बट्टे छः गुणे सौ कर देंगे, इससे उसकी बुद्धि लब्धि निकल कर आ जाएगी जो भी होगी। ओके, तो इसी प्रकार आप बुद्धि लब्धि सूत्र से निकालते हैं। तो ये सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। दिया किसने? टर्मन साहब ने। यहाँ पे देखिए मैंने लिखा हुआ एम ए यानी मेंटल एज, मानसिक आयु, सी ए यानी क्रोनोलॉजिकल एज यानी वास्तविक आयु कितनी है, और IQ यानी Intelligence कोशेंट। अब ये बुद्धि लब्धि में तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा, तीन मनोवैज्ञानिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। कौन कौन? पहली बात तो टर्मन साहब, तो ये हर बार कन्फ्यूजन होता है, लोग बीने साइमन ऑप्शन में आता है तो बीने साइमन टिक कर देते हैं, जो बिल्कुल भी गलत है। याद रखिएगा बुद्धि लब्धि के प्रतिपादक आपके टर्मन साहब, और टर्मन साहब ने इसको दिया हुआ है। तो इसमें तीन इंपॉर्टेंट हैं लोग, कौन कौन? टर्मन साहब को आपने जान ही लिया, बुद्धि लब्धि इन्होंने दिया है। अच्छा, एक कन्फ्यूजन पहले मैं दूर कर दूं फिर मैं बताऊं कि 1912 या 13 में बीने आपके बीने जो थे बुद्धि परीक्षण को, उन्होंने सबसे पहले बोला था कि इसके प्रयोग करिए बुद्धि लब्धि का, लेकिन इसके पूरा ये जो फॉर्म है, ये पूरा इसका जो आपका देख सकते हैं सूत्र बुद्धि लब्धि का, ये टर्मन साहब ने दिया है, M A upon C into hundred, ठीक है, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणे सौ। अब इसमें दूसरे जो इम्पोर्टेंट है वो आपके विलियम स्टर्न साहब हैं। सर्वप्रथम बुद्धि मापन के लिए बुद्धि लब्धि का जो प्रयोग का सुझाव दिया गया था वो विलियम स्टर्न द्वारा दिया गया था, तो ये याद कर रखिएगा, ठीक है। जो बुद्धि लब्धि के प्रयोग करने के लिए जो सुझाव दिया गया बुद्धि मापन में, वो विलियम स्टर्न ने। और बुद्धि लब्धि के एक प्रश्न पूछा जाता है कि जनक कौन कहे जाते हैं या पिता कौन कहे जाते हैं, तो वैशलर साहब कहे जाते हैं। आ, मैंने आपको जब इम्पोर्टेंट आपके दिए थे बाल मनोविज्ञान के इम्पोर्टेंट वीडियोस, तो एक पहली या सेकंड वीडियोस में लगभग उसमें तो हम लोग छः सात वीडियोस देख चुके हैं, तो उसमें मैंने बताया था कि बुद्धि लब्धि के जो जनक कहे जाते हैं, पिता कहे जाते हैं, वो वैशलर महोदय कहे जाते हैं। तो नोट कर लीजिएगा, वैशलर महोदय बुद्धि लब्धि के पिता या जनक कहे जाते हैं। विलियम स्टर्न ने सर्वप्रथम बुद्धि मापन के लिए बुद्धि लब्धि का प्रयोग का सुझाव दिया था, और बुद्धि लब्धि का जो सूत्र है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणे सौ, ये टर्मन महोदय का दिया गया है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब चलिए कुछ प्रश्नों को देख लेते हैं।
तो चलिए अभ्यास प्रश्नों को करते हैं। इसके बाद आप परेशान बिल्कुल मत होइएगा, क्योंकि इसके बाद इतने हम लोग क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि पूरा चैप्टर हो जाने दीजिए सीडीपी का। उसके बाद हम लगातार आपको एक एक वीडियो रोज़ पर डे मिलती रहेगी प्रैक्टिस की। तो चलते हैं पहले प्रश्न की बात करते हैं। अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से डैश का हिस्सा होता है, बौद्धिक विकास का, शारीरिक विकास का, सामाजिक विकास का या संवेगात्मक विकास का। तो अवधारणाओं का विकास मुख्य रूप से आपका बौद्धिक विकास का हिस्सा होता है, तो यानी ये ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए आगे चलते हैं सेकंड प्रश्न पे। दूसरा प्रश्न है, निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है समावेशित शिक्षा द्वारा, मुख्य धारा में डालकर, समाकलन द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए जो प्रावधान किया जा सकता है वो, वो आपका समावेशी शिक्षा द्वारा, यानी समावेशी यानी कि सबको सम्मिलित करके शिक्षा देना। समावेशी शिक्षा मतलब यही होता है, चाहे वो पिछड़ा बालक हो चाहे वो प्रतिभाशाली बालक हो, सबको एक साथ शिक्षण कार्य देना, एक ही कक्षा में बैठाकर एक ही शिक्षण कार्य देना ही आपका आप समावेशी शिक्षा का आधार होता है। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित में से कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है? बुद्धि लब्धि का 25 से 70 के मध्य होना, धीमी गति से सीखना एवं दैनिक जीवन की क्रियाओं को न कर पाना, वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई या अंतर्वैयक्तिक संबंधों का कमजोर होना। तो आपका तीसरे प्रश्न का उत्तर डी बिल्कुल सही होगा कि अंतर्वैयक्तिक संबंधों का कमजोर होना, ये आपकी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है, इससे कोई मतलब नहीं है आपकी मानसिक मंदता का। बुद्धि लब्धि भी है, धीमी गति से सीखना और वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई ही, ये सारी चीज़ें मानसिक मंदता की विशेषताएं हैं। प्रश्न संख्या चार, विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? सह शैक्षिक क्रियाओं का प्रावधान, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, रुचियों की भिन्नता या अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालयी वातावरण। तो चौथे प्रश्न का उत्तर डी बिल्कुल सही होगा आपका कि विद्यार्थियों के जो अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए आपके अध्यापक की भूमिका और विद्यालय का वातावरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, प्रमुखता से इसी को मेन प्रमुख आधार मानते हैं। प्रश्न संख्या पाँच, कमजोर वर्ग के बालक से तात्पर्य क्या है? कमजोर वर्ग जो हम लोग बालक लगाते हैं, ये टर्म का मतलब क्या होता है? ऐसे अभिभावकों के बालकों से जिनकी वार्षिक आय कम है, ऐसे अभिभावकों के बालकों से जो वंचित वर्ग से में आते हैं, ऐसे अभिभावकों के बालक जो गरीबी रेखा से नीचे आते हैं, ऐसे अभिभावकों के बालक से जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा से नीचे के वर्ग में आते हैं। तो प्रश्न संख्या पाँच का उत्तर होगा डी, आपके जो कमज़ोर वर्ग के बालक होते हैं वो ऐसे अभिभावकों के बालक होते हैं जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम सीमा की वार्षिक आय की सीमा से के नीचे वर्ग में आते हैं। तो डी बिल्कुल आपका ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। प्रश्न संख्या छः पे आते हैं। तो रमेश और अंकिता की जो मापन बुद्धि लब्धि है वो 120 है और रमेश अंकिता से जो दो वर्ष छोटा है और यदि अंकिता की उम्र 12 वर्ष है तो रमेश की मानसिक आयु कितनी होगी। अब यहाँ पे आपको बुद्धि लब्धि अपनी सूत्र पता होना चाहिए। तो IQ क्या होता है, M A upon C A into hundred. ये इंग्लिश वालों के लिए जो इंग्लिश में यूज़ करते हैं टर्म, और हिंदी वालों के लिए बुद्धि लब्धि बराबर बुद्धि लब्धि बराबर मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणे सौ। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि यहाँ पे बुद्धि लब्धि हमको 120 दे दिया है बराबर रमेश अंकिता से आपके दो वर्ष छोटा है तो अंकिता की उम्र सीमा यहाँ पे बारह वर्ष दी गई है। तो आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आपका बारह वर्ष दी गई है उसकी आयु, तो रमेश की मानसिक आयु कितनी होगी। तो सीधी सी बात है यहाँ पे जब ये दो वर्ष उससे छोटा है यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, दस वर्ष हो जाएगी। क्यों होगी, इसका भी रीज़न यही है, आप फॉर्मूले में रखिए। तो यहाँ पे जो नीचे आपका एक सेकेंड दस आएगा, सॉरी आपका जो ये बारह आएगा यहाँ पे, मानसिक आयु बटे आपका एक्स मान लीजिए और गुणे एक सौ बीस यहाँ पे ये फॉर्मूला है आपका, गुणे सौ रहता है। तो एक्स को यहीं पे टर्म रहने दीजिए और यहाँ से दम्मा और दस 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 आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल आपका सही होगा, दस वर्ष। प्रश्न संख्या सात, बुद्धि का थोड़ा यहाँ पे धुंधला है, थोड़ा सा अनरीडेबल है, लेकिन मैं जो बोल रहा हूँ आप ध्यानपूर्वक सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये बुद्धि का कौन सा सिद्धांत बुद्धि जी और विशिष्ट बुद्धि आपकी एस की उपस्थिति का वर्णन करता है। तो ये तो आप बुद्धि का जो सिद्धांत पढ़ेंगे तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि नियम आपके नियम प्रतिकूल सिद्धांत, गिलफोर्ड के बुद्धि का सिद्धांत, स्पीयरमैन के द्विखंड सिद्धांत या वर्णन का पदानुक्रमिक वर्णन का पदानुक्रमिक सिद्धांत। तो सातवें का उत्तर आपका सी होगा। ये स्पीयरमैन का है फैक्टर द्विखंड सिद्धांत, जिसमें उन्होंने जी फैक्टर और एस फैक्टर को, एस यानी स्पेसिफिक फैक्टर और जी यानी जनरल फैक्टर बताया है, दो फैक्टर। तो स्पीयरमैन साहब का है द्विखंड सिद्धांत। ओके, इसके बाद वाला जो वीडियो पार्ट टू आएगा उसमें आपको जितने बच्चे हैं बुद्धि से रिलेटेड सारे टर्म्स आपको क्लियर हो जाएंगे। आठवां प्रश्न है, मानसिक स्वास्थ्य और डैश में घनिष्ठ संबंध होता है किसमें? अभिवृद्धि में, आपकी एक सेकेंड, हाँ, तो अभिवृद्धि में, स्वीकार्यता में, बचने में या समायोजन में। तो मानसिक जो स्वास्थ्य होता है और आपके जो समायोजन होता है उन दोनों में घनिष्ठ संबंध होता है, ठीक है। तो मानसिक स्वास्थ्य और आपका जो समायोजन है, स्वीकारता वाला, एक सेकेंड, समायोजन है, उन दोनों में घनिष्ठता का संबंध होता है। प्रश्न संख्या नौ, मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है। किसका कथन है ये? शैफर का, हेडफील्ड का, ड्राइवर का या लैडल का? तो ये नौवां जो है ये आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ड्राइवर महोदय का कथन है कि मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना ही अध्ययन का केंद्र बिंदु होता है। प्रश्न संख्या दस, निम्नलिखित में से मानसिक विकार के लक्षणों को सभी दर्शाते हैं सिवाय किसके? अग्नाशय, भग्नाशय के, तनाव के या संबंध के या चिंता के। तो जो मानसिक विकार है सभी दर्शाते हैं किसी एक को छोड़कर पार्टिकुलर। तो ये आपका सी संबंध से आपका ये जो है संबंध के सिवाय बाकी सारी चीज़ें मानसिक विकार को लक्षण को दर्शाती है। प्रश्न संख्या ग्यारह, बुद्धि का तरल योजक मॉडल किसने दिया था? तो ये कैटल ने, गिलफोर्ड ने, थर्स्टन ने या स्पीयरमैन ने। तो ये भी आप जब बुद्धि ये सिद्धांत को पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये आरबी कैटल का है। कैटल ने बुद्धि का तरल और ठोस सिद्धांत दिया है आरबी कैटल ने। प्रश्न संख्या बारह, निम्न में से कौन से लक्षण किसी मापक उपकरण के लिए सर्वाधिक वांछनीय है? विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठता या मानक। तो लक्षण किसी मापक उपकरण के लिए सर्वाधिक वांछनीय कौन सा होगा? तो ये आपका विश्वसनीयता, उस पार्टिकुलर मापक उपकरण पर अगर विश्वास है तो उसमें सर्वाधिक आपकी वांछनीयता होगी कि वो उसके लक्षण सही आ रहे हैं। प्रश्न संख्या तेरह, बुद्धि लब्धि के संबंध में क्या सत्य है? बौद्धिक बुद्धि में व्युत्क्रमीय संबंधित है, कालानुक्रमिक आयु से प्रत्यक्षतः संबंधित, कालानुक्रमिक आयु से व्युत्क्रमी संबंधित या बौद्धिक तथा कालानुक्रमिक आयु से दोनों में प्रत्यक्षता संबंधित होती है। बुद्धि लब्धि के संबंध में क्या सत्य है इसमें? तो सी बिल्कुल सही है, कालानुक्रमिक आयु से व्युत्क्रमीय संबंधित होती है। इसका मतलब आप समझते हैं, बुद्धि लब्धि का आपने फॉर्मूला देखा है, M A upon C A बोल रहा है, कालानुक्रमिक आयु से व्युत्क्रमिक संबंधित है आपकी, व्युत्क्रमिक संबंधित है। कैसे कालानुक्रमिक यानी कि जो ये आपकी क्रोनोलॉजिकल एज है वो व्युत्क्रम में है किसके? बुद्धि लब्धि के, है ना। तो बुद्धि लब्धि क्या होती है? यहाँ पे होती है बुद्धि लब्धि। देखिए फॉर्मूला आप अगर आपको याद होगा, देखिए फॉर्मूला ही पूछा है लेकिन घुमा के पूछा है। कैसे? बुद्धि लब्धि बराबर क्या होता है आपकी मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणे सौ ना। तो यहाँ पूछा है कालानुक्रमिक यानी आपकी वास्तविक जो है वो बुद्धि लब्धि से कैसी है, तो वो बुद्धि लब्धियाँ हैं तो उसके एक बटे में है ना, यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का यहाँ लगाएंगे तो एक बटे में है आपकी कालानुक्रमिक आयु, तो यहाँ पे वहीं व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब होता है एक बटा बटे में कोई चीज़, ठीक है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
तो ये वीडियो रहा मित्रों फर्स्ट पार्ट बुद्धि का, इसके बाद सेकंड पार्ट आपको मिल जाएगा जल्दी। तो बने रहिए हमारे साथ और ऐसे ही CTET की प्रिपरेशन बनाए रखिए और 110 प्लस का लक्ष्य हासिल करने के एक कदम आगे बढ़ते रहिए। Stay tune on Rai educational. और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मैक्सिमम शेयर करते रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, भारत को आगे बढ़ाते रहिए। God bless you all. Bharat माता की जय। Thank you so much.